तो Hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी और banknifty के ऊपर। नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए मेरे क्या व्यूज रहेंगे, सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और इस चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूँगी, मैं इस चैनल पे निफ्टी और banknifty के ऊपर एनालिसिस वीडियोस अपलोड करती हूँ। इसके साथ साथ स्टॉक्स के ऊपर और शेयर मार्केट के रिलेटेड सारी अपडेट, सारी न्यूज़ आपको मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएगी। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। एक और इम्पॉर्टेंट बात, अगर आपने अभी तक मुझे मेरे पब्लिक Telegram Channel के ऊपर ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से ज्वाइन कर लो। यहाँ पर ज्वाइन करने के फ़ायदे ये हैं कि आपको लाइव मार्केट में यहाँ पर बहुत सारी अपडेट्स मिलती है। इसके साथ साथ जो प्रीमियम ग्रुप के अंदर फर्स्ट ट्रेड होता है वो मैं यहाँ पर भी अपडेट कर देती हूँ और यहाँ तक कि इम्पॉर्टेंट लेवल्स, इम्पॉर्टेंट चार्ट्स भी यहाँ पर मैं प्रोवाइड कर देती हूँ। तो जल्दी से इस चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, ये फ्री चैनल है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मैंने प्रोवाइड किया हुआ है। सो, अभी चलते हैं NIFTY BANK के चार्ट के ऊपर। तो देखिए NIFTY BANK ने क्लोजिंग कहाँ पर दी है। पिछले दो सेशन से हमें एक कंसोलिडेशन यहाँ पर दिख रहा है, एक रेंज बाउंड ट्रेड यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आज भी वही हुआ, बाइंग की कमजोरी और ना ही हमें सेलिंग प्रेशर दिखाई दे रहा है। दो दिन से लगातार NIFTY BANK इंडिसिसिव मूवमेंट दे रहा है। कैंडल्स देखकर ही आपको पता चल सकता है कि यहाँ से ना ही निफ्टी ऊपर जा रहा है ना ही निफ्टी नीचे आ रहा है। न, इसका मतलब यह है कि ये जो रेंज है 40,000 से लेके 40,500 600 की, ये रेंज जब तक ब्रेक नहीं होती है NIFTY BANK ऐसे ही कंसोलिडेशन करेगा और ऐसे कंसोलिडेशन में, ऐसे रेंज बाउंड मूवमेंट में ऑप्शन बायर्स के लिए कुछ भी बचता नहीं है। तो अगर NIFTY BANK कल 40,680 700 से ऊपर निकलता है तो 41,000 तक के चांसेस हम लोग कह सकते हैं। और अगर 40,000 ब्रेक होता है तो एक अच्छा डाउन मूव हमें 39,700 और 500 तक दिखाई भी दे सकता है। तो अभी इस एक्सपायरी के लिए और दो दिन है और अगर दो दिन में मार्केट फिर से इसी रेंज में रहता है तो सीधा हमें एक्सपायरी को ही मूवमेंट मिलेगा और वो भी एक जैकपॉट मूवमेंट मिलेगा।
क्योंकि देखिए ये दो दिन और अगर कल और परसों भी मार्केट इसी रेंज में रहता है तो एक अच्छा अपमूव भी हमें देखने को मिल सकता है, क्योंकि अगर NIFTY BANK यहाँ पर रेंज बाउंड मूवमेंट दे रहा है तो यहाँ से चांसेस है अपसाइड के लिए 41,000 के NIFTY BANK के जाने के। लेकिन अगर NIFTY BANK ये कैंडल का लो अगर ब्रेक कर देता है तो यहाँ से डेफिनेटली हमें 39,800 का टारगेट एक सेशन में ही दिखाई दे सकता है NIFTY BANK के अंदर। तो ये आप एसएल रख के लॉन्ग के लिए जा सकते हैं अगर NIFTY BANK कल 40,600 से ऊपर ट्रेड करता है तो। अगर 40,600 से नीचे आता है तो यहाँ से कुछ भी मत लीजिएगा, क्योंकि फिर यहाँ पर मार्केट जो है वो हमें धोखा दे सकता है। ऑप्शन चेन डेटा अगर हम लोग देखें तो 15 सितंबर का ऑप्शन चेन डेटा है और कॉल साइड में 89,000 का हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है, ऊपर के साइड में 41,000 के ऊपर, 99,000 का ओपन इंटरेस्ट है 40,500 के लेवल के ऊपर। यहाँ से अगर कॉल राइटिंग की भी बात करें तो देखिए कॉल राइटिंग सबसे ज्यादा हुई है 35,000 की, जो कि है 40,700 के लेवल के ऊपर। वही सामने अगर देखें पुट साइड में 95,000 का ओपन इंटरेस्ट है 40,500 के ऊपर, नीचे जाए तो 40,000 के लेवल के ऊपर 84,000 का ओपन इंटरेस्ट है। और पुट राइटिंग की बात करें तो हाईएस्ट पुट राइटिंग इन दो लेवल्स के ऊपर हमें दिखाई दे रही है। तो देखिए यहाँ पर NIFTY BANK ने बहुत समय गुजा-, गुजारा था, आज भी और कल भी 40,500, 600 ये जोन ही NIFTY BANK के लिए बहुत बोरिंग जोन है। अगर NIFTY BANK इस जोन में आपको मिलता है तो मत लीजिए। अगर NIFTY BANK 40,500 से नीचे मिलता है ओपनिंग में ही तो आप ले सकते हैं डाउन साइड के लिए 40,200 के टारगेट के लिए। अपसाइड के लिए अगर जैसे मैंने कहा है आपको 40,600 होल्ड हो रहा है तो डेफिनेटली यहाँ से 800 और 850 तक NIFTY BANK जाता हुआ हमें दिखाई दे सकता है। तो आप ये पोजीशन बना सकते हैं NIFTY BANK के लिए। अभी चलते हैं चार्ट के ऊपर NIFTY BANK के। तो देखिए डेली चार्ट के ऊपर NIFTY BANK ने एक पॉजिटिव तो कैंडल फॉर्म की है, लेकिन यहाँ से NIFTY BANK की अगर बात करें तो उतना बढ़िया यहाँ पर हमें स्ट्रेंथ नहीं दिख रहा है NIFTY BANK के लिए। और NIFTY BANK की अगर बात करें तो NIFTY BANK के लिए डाउन साइड के लिए 40,350 और 40,000 ये दो क्रूशल और साइकोलॉजिकल सपोर्ट है। अगर इन दोनों सपोर्ट्स को NIFTY BANK तोड़ देता है तो यहाँ से मेजर फॉल हमें देखने को मिल सकता है और फिर NIFTY BANK हमें यहाँ से 39,500 तक भी गिरता हुआ दिखाई देगा।
अपसाइड की जैसे मैंने आपको कहा था कि 40,600, 650 ये निफ्टी बैंक के लिए रेजिस्टेंस है और अगर ये क्लियर हो जाता है तो 40,800 और 41,000 के दरवाजे निफ्टी बैंक के लिए डेफिनेटली खुल जाएंगे। तो ये जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल सामने मैंने आपको लिख कर दिए हैं, ये भी अपने चार्ट के ऊपर ऐसे मार्क कर लीजिएगा। और ये जो फिक्स लेवल है ये आप मत यहाँ पर कुछ कीजिएगा, ये फिक्स ही रहने दीजिएगा क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल्स है और ये बैक टेक्स्ट, बैक टेस्टिंग के लेवल्स होते हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो इंट्राडे के लिए आप अलग यहाँ पर कुछ लाइंस वगैरह ड्रॉ कर सकते हैं ताकि आपको कुछ कंफ्यूजन ना हो कि ये लेवल्स कौन से हैं और ये लेवल्स कौन से हैं। तो ये आप कर सकते हैं कुछ अलग कलर्स देकर, ऐसे आप जो है वो चार्ट बना सकते हैं। और एक इम्पॉर्टेंट बात, अगर आपको यहाँ पर सीखना है यानी कि चार्ट कैसे बनता है, चार्ट कैसा होता है और यहाँ से लेवल्स क्या होते हैं निफ्टी और banknifty के नेक्स्ट डे के लिए, ये अगर आपको चाहिए तो उसके लिए भी एक मेंबरशिप है। ये आपको मेरे यूट्यूब के सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो ज्वाइन बटन है वहाँ पर मिल जाएगी। 1999 की मेंबरशिप है जहाँ पर आपको मेरा पर्सनल कांटेक्ट मिलता है, व्हाट्सएप नंबर, चैट अलाउ है, मैसेजेस अलाउ है, तो ये आप लाइव मार्केट के दौरान कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपको यहाँ पर दो चार्ट मिलेंगे, निफ्टी के लिए एक और निफ्टी बैंक के लिए एक, जो पूरा चार्ट जो है वो मैं खुद बनाकर आपको प्रोवाइड करती हूँ रेगुलरली। और यहाँ पर कुछ इंडिकेटर्स लगाए हुए होते हैं और एक्स्ट्रा सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स जो मैं ये वीडियो के अलावा भी वहाँ पर ड्रॉ करके आपको देती हूँ तो वो भी मिल जाते हैं। अगर आपके कुछ डाउट्स होंगे तो वो भी क्लियर हो जाते हैं। अगर आप कोई पोजीशन में फंस चुके हैं तो वो भी आपको कैसे निकलना है ये आपको गाइड मिलता है। तो अगर आप चाहते हैं सिर्फ सीखना तो आप यूट्यूब में जो सब्सक्राइब बटन वाले बाजू में ज्वाइन बटन है वहां से मेंबरशिप ले सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन करना, ये जो टेलीग्राम के ऊपर आपको मैंने बताया था, ये अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। अगर आप ट्रायल लेना चाहते हो 15 डेज का तो सिर्फ 2000 रुपीज़ है। क्यूआर कोड स्कैन करके आपको इस नंबर के ऊपर व्हाट्सएप कर देना है ताकि मैं आपको ऐड कर सकूं। तो ये अगर आप चाहते हैं तो आप ये ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो आई होप कि आपको समझ में आ चुका है। अभी हम लोग बात करते हैं nifty 50 के ऊपर। तो निफ्टी की क्लोजिंग कहाँ पर मिली है? 17936 के पास निफ्टी आज बंद हुआ है। तो निफ्टी जो है वो banknifty को गिरने नहीं दे रहा था, निफ्टी बिल्कुल सपोर्ट नहीं कर रहा था। जो मूवमेंट हमें पी साइड में मिलना चाहिए था वो निफ्टी के वजह से नहीं मिल पा रहा था। और निफ्टी ने भी देखिए कैंडल कैसे बनाई है, यहाँ पर नेगेटिव कैंडल है और यहाँ पर प्राइस रिजेक्शन वाली यहाँ पर निफ्टी ने कैंडल फॉर्म की है। अपसाइड के लिए मैंने आपसे कहा था 17,900 और 18,000 ये रेजिस्टेंस जोन है निफ्टी के लिए। इससे ऊपर की बात अभी हम लोग नहीं करेंगे क्योंकि ये अगर क्लियर हो जाता है तो ही कुछ पॉसिबल है, लेकिन यहाँ पर एक स्टिफ रेजिस्टेंस है जो ईजिली क्लियर होना निफ्टी के लिए थोड़ा मुश्किल हो सकता है और वही हुआ आज। 17889 का आज का इंट्राडे लो था और इंट्राडे हाई था 17980 का। तो अभी निफ्टी की अगर हम लोग बात करें तो निफ्टी के लिए जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स रहेंगे यहाँ से वो रहेंगे। सो, निफ्टी के लिए जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स रहेंगे वो है फर्स्ट 17910 का लेवल। अगर निफ्टी इस लेवल से नीचे ओपन होता है या फिर इससे नीचे 15 से 30 मिनट के लिए सस्टेन करता है तो यहाँ से 17860 और 17810 तक निफ्टी के गिरने के चांसेस फिर बने हुए हैं। ये डाउन साइड के लिए सपोर्ट का काम करेंगे निफ्टी के लिए। अपसाइड की बात करें तो 17980, 18,050 और 18,110 ये इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बनेंगे। अगर निफ्टी गैप अप ओपनिंग करता है 17,980 से ऊपर तो यहाँ से इजीली चांस है 18,050 तक तो जाने का निफ्टी का। लेकिन जैसे ही इस रेंज में अगर आपको मिलता है, अगर आपने पोजीशन कैरी की हुई है तो आपको ज़रूर बुक कर लेना चाहिए। ये मेरी आपको सलाह रहेगी, क्योंकि अगर आप 18,110 या फिर 18,200 के लिए जाओगे तो जो मिल रहा है वो भी नहीं मिलेगा। सो आई होप कि आपको समझ में आ चुका है। अभी हम लोग आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूजफुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.